हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप कोई फ़ोटो को या फिर कोई Instagram post ko दो आईडी, तीन आईडी, चार आईडी में कैसे शेयर करें। जैसे कि दोस्तों कोई आप एक फ़ोटो पोस्ट करते हो तो वो दो तीन लोगों के आईडी में दिखती है सेम फ़ोटो। जैसे कि दोस्तों ये मेरे पास एक Instagram post है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि चार लोगों को एक ही फ़ोटो पोस्ट है, आप लोग देख सकते हो प्रूफ। ये देखो दोस्तों, यहाँ पे उन चारों का नाम भी आ रहा है कि किस किस आईडी में ये फ़ोटो पोस्ट है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप भी फ़ोटो पोस्ट कर सकते हो, इसे बोलते हैं कोलेबरेटर। जी हाँ दोस्तों, कोलेबरेटर्स आप लोग देख सकते हो। तो इस तरीके से आप कैसे करेंगे तो दोस्तों वही जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों सिंपल आपको करना क्या होगा, सिम पहला काम आपको इस प्लस वाले आइकन पे आके जिस तरीके से आप फ़ोटो या फिर वीडियो पोस्ट करते हो, सिंपल उसी तरीके से आप कोई भी फ़ोटो या फिर वीडियो सेलेक्ट कर लो। और दोस्तों इसके बाद आप सिंपल नेक्स्ट पे जाके जिस जैसे आप नॉर्मल फ़ोटो पोस्ट करते हो सेम उसी उसी तरीके से दोस्तों आप पोस्ट कर सकते हो। कोई आप सॉन्ग भी ऐड कर सकते हो या कुछ और कर सकते हो, उसमें कोई वो वाली बात नहीं है।
कब खत्म होगी ये ज़िंदगी?
अब दोस्तों इसमें आप कोई भी गाना भी ऐड कर सकते हो और गाना ऐड करने के बाद सिंपल प्लस पे टच करके सिंपल अब नेक्स्ट पे टच कर देंगे। अब दोस्तों जो असली काम है वो अब है। अब दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है tag पीपल का, सिंपल इसी tag पीपल पे आपको टच करना होगा। इसके बाद दोस्तों आपके सामने एक ऑप्शन आ रहा है इनवाइट कोलेबरेटर्स का, सिंपल इस पर टच करेंगे। और दोस्तों जिसको जिसको भी आप इनवाइट करना चाहते हैं उनका आप नाम यहाँ पे डालिए, उनकी यूज़र आईडी सर्च कीजिए। जैसे ही वो यूज़र आईडी डालेंगे सबसे ऊपर में आ जाएगा। इसके बाद फिर से इनवाइट कोलेबरेटर पे टच करेंगे और दोस्तों आप, आप फिर से दोस्तों जिसको भी करना चाहते हो सिंपल उसी पे टच कर दीजिए। और दोस्तों सिंपल उसको आप थोड़ा सा आगे पीछे करके राइट पे टच कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे कुछ भी कैप्शन लिख सकते हैं, आ, कुछ भी। इसके बाद ओके पे टच करके सिंपल शेयर कर दीजिए। अब दोस्तों ये आ, ये दोस्तों अब अब क्या करना है, अब दोस्तों जो अगला काम करना है, जो जिस जिसको भी आपने tag कर रखा है आपको उसको बोलना है कि ये काम करे। जैसे कि दोस्तों मैंने अपनी ही एक आईडी में ये tag कर रखा है, मेरी दूसरी आईडी में। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि वो जब इसको थोड़ा सा हम इसको थोड़ा सा रिफ़्रेश करेंगे तो दोस्तों तो वो दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि ये मेरे डीएम वाले सेक्शन में आ चुका है। तो सिंपल हम इसको यहाँ पे टच करेंगे और यहाँ पे मेरे सामने एक ऑप्शन आ रहा है व्यू रिक्वेस्ट का, ये देखो सिंपल हम व्यू व्यू रिक्वेस्ट पे टच करेंगे। इसके बाद दोस्तों हमारे सामने एक ऑप्शन आएगा रिव्यू का, यहाँ पे देखिए रिव्यू का, सिंपल हम रिव्यू पे टच करेंगे। इसके बाद दोस्तों एक्सेप्ट पे टच कर देंगे। अब दोस्तों ये फ़ोटो मेरी आईडी पे भी आ चुकी है, आप लोग देख सकते हो मेरी दूसरी वाली आईडी पे भी। आ, ये देखो दोस्तों मेरी दूसरी वाली आईडी पे भी फ़ोटो आ चुकी है। हालांकि अभी एक जिसको मैंने एक और tag किया है वो अभी तक एक्सेप्ट नहीं किया है, तो जैसे ही वो एक्सेप्ट कर लेगा तो वो उसकी भी आईडी पे चला जाएगा। तो दोस्तों कुछ इसी तरीके से किया जाता है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।